और welcome friends, Amsingh Fondness YouTube channel पे आप लोगों का स्वागत है। क्या बिहार एस I P T बाईस सौ तेरह यानी कि तीन ऑब्लिक दो हज़ार बीस का एग्जामिनेशन तेईस मई दो हज़ार इक्कीस को होने वाला है? क्योंकि पिछले कुछ दिनों से, इनफैक्ट आपको चार पाँच दिनों से अनऑफिशियली अंदर खाने इस डेट के बारे में सुगबुगाहट बहुत ही तेज हो चुकी है। तो एक बात ज़रूर याद रखिएगा कि बिना आग के धुआं नहीं होता है और ये मई लास्ट का आखिरी सप्ताह है, आखिरी संडे है, तो इसकी पॉसिबिलिटी बन सकती है। तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं इसकी रियलिटी और पॉसिबिलिटी के फैक्ट चेक को करने के बाद बताएंगे कि क्या तेईस मई को संभावित है या नहीं है, या फिर उसके बाद क्या आगे जा सकती है। तो वीडियो में हमारे साथ बने रहें। तो सबसे पहली बात हम लोग करते हैं कि और बात करते हैं कि क्या इज़ it is possible कि आपको तेईस तारीख को ये एग्जामिनेशन संभव है। तो इसका सीधा सा एक लाइन में जवाब है, हाँ बिल्कुल सही है। और इसकी संभावना तब से बढ़ गई है जब से ए I S steno, जी हाँ, ए आई मतलब ए एस I steno और साथ ही साथ एफ आर ओ का रिजल्ट आया है। देखिए बी पी एस एस सी आयोग जो है ये पहले चौबीस सौ छियालीस वाले को क्लियर करने में बिल्कुल लगी हुई थी और इसका पी ई टी जो है फिजिकल एलिजिबिलिटी टेस्ट जो है आपको बाईस मार्च से शुरू होने वाला है और पंद्रह अप्रैल तक कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद रिजल्ट प्रोसेसिंग में ये अपना एक महीना का समय लगाएंगे और फाइनल रिजल्ट करके मई के सेकेंड थर्ड वीक तक सबको मतलब जो गृह विभाग को ये अपना सौंप देंगे। तो उनका सारा फोकस इसी को करने में लगा हुआ था और देखिए इसी बीच में इन्होंने ए एस I steno और एफ आर ओ का भी रिजल्ट दे दिया है। तो मतलब बैकलॉग इनके पास जो है वो धीरे धीरे करके फेज बाय फेज इनको ये कंप्लीट कर रहे हैं। तो ऐसे में इसकी संभावना बिल्कुल है कि मई लास्ट का वो पड़ रहा है तेईस तारीख, उसके संभावित तिथि ये हो सकती है। अनऑफिशियली ये अभी तक ये है। तो बिल्कुल B P S C shall clear all its backlog before और टिल this date, यानी कि तेईस मई दो हज़ार बीस इक्कीस से पहले आप ये सब कुछ कंप्लीट कर सकती है। तो इसकी पॉसिबिलिटी तो एक लाइन में बिल्कुल बन रही है कि ये तेईस तारीख को कंफर्म कर दे, लेकिन जब तक ऑफिशियली इसका अनाउंसमेंट नहीं होता है तब तक बिल्कुल एक ये संभावना ही बनी रहेगी। दूसरी बात क्या है, इनके पास बैकलॉग्स कौन कौन थे। तो सबसे पहले आप देख लीजिए चौबीस सौ छियालीस पी ई टी इंस ऑन पंद्रह अप्रैल को ये कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद ए एस टेन और एफ आर का रिजल्ट भी ऑलरेडी ये लोग कर चुके हैं। तो फिर इसके पास बचते क्या क्या हैं, तो अब इनके पास जो मुख्य रूप से बचा हुआ है, क्योंकि अब देखिए बाईस तारीख से इनकी कल से ये जब जैसे ही आपको पीईटी शुरू हो जाएगा तब तो ये अपना एक प्रोसेस में आ जाएगा। जैसे ही ये अंडर प्रोसेस में आ जाते हैं फिर उसके लिए आयोग को, आयोग के पास तैयारी करने का जो भी होता है वो एग्जामिनेशन से पहले ही उनकी तैयारी होती है, उनकी एक तरह से ड्यूटी बहुत होती है। अब जब ये पंद्रह दिन का या बीस दिन का जो भी होगा प्रोसेस में उनके पास जो भी डिप्यूट वहाँ पर लोग होंगे वो अपना करते रहेंगे। अब लेकिन उसके वजह से अब ये बाकी चीज़ों को नहीं रोकने वाले हैं। तो मैंने बहुत पहले ही जिस दिन एएसआई का रिजल्ट आया था और एफआरओ का रिजल्ट आया उस दिन बोल दिया था कि अब बहुत जल्द आपको इसके संभावना है कि बाईस सौ तेरह वाला का डेट भी आपको घोषित कर दिया जाए। तो इसी बीच आपको तीन चार दिनों से तेईस तारीख तेईस तारीख अंदर खाने खबर आ रही है। अभी इस पर कोई भी खुलकर बात करने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि जब तक आपको पता है कि आयोग किस तरह से गोपनीय ढंग से काम करती है, वो अचानक से किसी भी चीज़ का डेट घोषित करती है, किसी चीज़ का रिजल्ट घोषित करती है, कितना वो मतलब कि सेक्रेसी मेंटेन करती है। तो इन्होंने बैकलॉग्स को कंप्लीट कर लिया है। अब सबसे बड़ी बात है कि इसके पास आगे क्या क्या है, तो ई एस I mains है और एस I P T बाईस सौ तेरह वाला है। तो दो बातें हैं। पहला तो मतलब कि एस I P T की से हम शुरुआत करेंगे तो मई का जो लास्ट है यानी कि तेईस मई, जिसकी बात अभी चल रही है, अंदर खाने ही चल रही है। मैं बात क्लियर कर दूं कि ऑफिशियली इसके बारे में कोई भी स्टेटमेंट नहीं है, लेकिन अंदर खाने जो वहाँ के लोग हैं या फिर जहाँ पर भी है, तो वो तेईस तारीख तेईस तारीख की बात एक तरह से संबंध में आ रही है। तो तेईस तारीख मई का लास्ट वीक है, उसमें संभावना तो बहुत बन ही रही है, और नहीं यदि उसमें होती है तो निश्चित रूप से आपको जून में इसकी प्रबल संभावना दिख रही है बिल्कुल। तो तेईस मई या फिर आपको जून बहुत ही प्रबल संभावना दिख रही है, जिसमें कि छः जून वाला तो आपको मतलब कि जो अग्निशामक है उसको दे दिया गया है। अब सबसे बड़ी बात है कि ये जब होगा, मतलब एस I P T होगा, तो ई एस I mains कब होगा और पहले कौन होगा? तो ऐसी संभावना है कि पहले आपको S I E S I mains हो और उसके बाद एस I P T हो, या फिर एस I P T या मेंस, दोनों के बीच में आपको या तो एक सप्ताह का गैप होगा या चौदह दिन का गैप होगा। तो दोनों जब भी होंगे बिल्कुल पैरेलल होंगे, एकदम पैरेलल होंगे, सात दिन या चौदह दिन से बेसी फ़र्क नहीं होगा यहाँ पे। तो तेईस तारीख की वहाँ तक जहाँ तक की जा रही है, अनऑफिशियली है अभी तक, हम लोग को इंतजार करना होगा, कुछ और फैक्ट्स देखने होंगे कि पॉसिबिलिटी क्या है। यदि चर्चा है तो उसका जरूर कहीं ना कहीं संभावना बन रही है। लास्ट मई और जून वेरी स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी, ये जो लास्ट मई है ना, यानी कि तेईस तारीख वाली है, और जो जून है उसके बाद यदि मई नहीं होता तो जून में तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी बन रही है कि जून तक आपको इसके एग्जामिनेशन एस I P T बाईस सौ तेरह वाले हो जाएंगे, ठीक है ना। और उसी के पैरेलल में आपको दूसरे एग्जामिनेशन भी होंगे। तो एस ऑफिशियल अनाउंसमेंट कब होगा, मतलब कि ऑफिशियल अनाउंसमेंट जब तक नहीं आता है आयोग के पास से, तब तक आप लोग या हम लोग सिर्फ और सिर्फ जो भी बातें हैं उसके आधार पर कहेंगे, और हमारे पास भी जो अनुपटाद है उसी के आधार पर मैं आपको इन्फॉर्म करता हूं। तो ऑफिशियल अनाउंसमेंट की संभावना है कि अब बहुत जल्द आपको ऑफिशियल अनाउंसमेंट आपको देखने को मिल जाएंगे, एक सप्ताह, दो सप्ताह, तीन सप्ताह के अंतर्गत, क्योंकि आयोग अब पूरी तरह से फोकस्ड है अगले एग्जामिनेशन के दरमियान में। तो सबसे बड़ी बात है कि स्टूडेंट के लिए अब क्या पॉसिबिलिटी बन रही है। तो एक बात तो आप समझ लीजिए, कहीं शोरगुल है, कहीं हल्ला है, या फिर कहीं पर भी किसी तरह की सुगबुगाहट हो रही है, तो बिल्कुल आप लोगों को सतर्क हो जाना चाहिए। बीपीएसएससी एक ऐसा आयोग है जो अचानक से कुछ भी फैसला करता है और अचानक से आपको आता है। तो ऐसे में अंतिम मोमेंट की हड़बड़ाहट से बचने के लिए ज़रूरी है कि अब आप अपने आप को मेंटली और फिजिकली तैयार करें इस एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से, बाईस सौ तेरह वाले एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से, क्योंकि आपके ऑफिशियल अनाउंसमेंट बहुत जल्द हो जाएंगे, निश्चित रूप से हो जाएंगे। होली से पहले हो या होली के बाद, यदि होली से पहले नहीं होते तो होली के बाद हर हाल में आपको विद इन वन वीक निश्चित रूप से आपको ऑफिशियल डेट आ जाएगा। और यदि तेईस तारीख की बात उड़ रही है तो उसको भी आप दिमाग में लेकर चलें। तेईस तारीख कंफर्म होगा कि नहीं होगा ये अभी कोई नहीं बता सकता है, क्योंकि आयोग के दिमाग में क्या है वो आयोग ही जानती है। ये बात हम सब के पास बिल्कुल जग जाहिर है। तो आप तेईस मई के दृष्टिकोण से बिल्कुल तैयारी कर सकते हैं, ठीक है ना। और उसी के पैरेलल में यदि दस दिन या पंद्रह दिन का आगे पीछे गैपिंग होता है तो कोई बात नहीं है, वो चलता रहता चलता रहेगा। ई एस I वाले जो कैंडिडेट हैं वो भी उसी के डेट को लेकर चलें, ठीक है ना, क्योंकि मैंने कह दिया कह दिया है कि आपका ई एस I mains और एस I P T दोनों का जो होगा वो चौदह सात से लेकर चौदह दिन का फ़र्क होगा, ठीक है ना, आगे पीछे बिल्कुल इसी में आप लोग जाएंगे। तो जो ई एस I वाले हैं उनका एक तीर से दो निशाने वाली बात हो जाएगी, और एस I वाले जो पी टी वाले हैं, जो फ्रेशर हैं, उनके लिए बहुत ये मतलब कि अंतिम मोमेंट में रश आवर से बचने के लिए ज़रूरी है कि वो अभी से ग्रेजुअली इसको तैयारी शुरू कर दें।
अब आपको डेट का वेट करना थोड़ी सी बेवकूफ़ी होगी, क्योंकि कंपटीशन काफ़ी टफ होने वाला है। जी हाँ, कंपटीशन काफ़ी टफ होने वाला है। अब तो वो लोग भी आ जाएंगे, ये जो 15,200 है ना, 15,200 के आसपास जिनका PT 22 तारीख से शुरू होने वाला है, और 15,200 तो सबके सब जॉब नहीं करेंगे, ये हम भी जानते हैं, आप भी जानते हैं, सब जानते हैं। उनमें से 2446 लोग जॉब करेंगे, तो उनमें से जो बचेंगे वहाँ पर भी वो पर भी वो लोग भी आकर के बिल्कुल इसको और कंपटीशन बढ़ाएंगे। और जिनका मेंस नहीं हुआ है वो तो कंपटीशन बढ़ा ही रहे हैं, और जो फ्रेशर हैं, क्योंकि फ्रेशर्स भी काफ़ी कमाल के होते हैं, काफ़ी उनके पास नॉलेज होता है, एकदम एक अलग तरह का जोश होता है, जोश में ही निकाल देते हैं, तो कंपटीशन तो आपको बढ़ने ही वाले हैं। पिछले बार का जो कट ऑफ गया था उससे निश्चित रूप से जो PT का कट ऑफ था उससे निश्चित रूप से 5 से 7 क्वेश्चन या दस, 7 से 10 क्वेश्चन आप मार्जिन लेकर चलिए, क्योंकि BPSSC का जो भी एग्जामिनेशन होता है उसके कट ऑफ जो होते हैं पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़ देते हैं। जी हाँ, ये एक बहुत बड़ा फैक्ट है, ठीक है ना। तो आपको जो चोर लेवल या एक बाउंड्री लेवल होता है जहाँ पे आकर अक्सर लोग फंस जाते हैं, उस बाउंड्री लेवल को आपको क्रॉस करना होगा। उसके लिए ज़रूरी है कि तैयारी आपको अभी से करनी होगी। तो इसमें दिमाग में रखिए, दिमाग में, ठीक है ना। मैं एक चीज़ बार बार इसको क्लियर कर रहा हूँ कि ये ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं है। तो इसमें जो बातें बाहर सामने में आ रही है कि 23 मई को होगा, 23 मई को होगा, काफ़ी लोगों ने इसके बारे में पूछा है, तो इसके सारे फैक्ट्स को मेरे, मेरा काम था आपके सामने रख देना। पॉसिबिलिटी बिल्कुल है, और पॉसिबिलिटी होने का कारण है कि उसके पीछे कहीं ना कहीं कोई सुगबुगाहट तेज हुई है। सुगबुगाहट तेज हुई है, इसका मतलब बहुत जल्द इसके बारे में आ जाएंगे, और 23 मई को नहीं होते हैं तो इसका मतलब है कि जून में इसकी बहुत ही प्रबल संभावना बनती है कि इसके एग्जामिनेशन की डेट आपको घोषित कर दिए जाएंगे। ऑफिशियल अनाउंसमेंट आपको बहुत जल्द देखने को मिल जाएगा, तो आप इंतजार में आप ना रहें, आप इसी के दृष्टिकोण से अपनी तैयारी को जारी रख सकते हैं। फिर भी आपके दिमाग में कोई प्रश्न रह जाता है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। आपका क्या ख्याल है, आपको क्या लगता है कि ये क्या 23 मई को संभावित है या फिर आपको मतलब जून या फिर जुलाई तक जा सकता है? आप अपना पर्सनली क्या सोचते हैं वो भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही साथ यदि तैयारी के संबंध में कुछ और पूछना है, बुक्स गाइडलाइन, तो वो भी हमसे पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.